राष्ट्रीय शैक्षिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद के केंद्रीय शैक्षिक प्रौद्योगिकी संस्थान के रेडियो प्रभाग द्वारा प्रस्तुत है। नवोदय विद्यालयों की छठी कक्षा के विद्यार्थियों के लिए कार्यक्रम शिष्टाचार।
बच्चों नमस्कार। आइए आज सबसे पहले एक पहेली सुलझाएँ। हम आपको कुछ आवाजें, कुछ बातें सुनाते हैं। आप ये अनुमान लगाने की कोशिश कीजिए कि ये किस विषय पर बोल रहे हैं।
हम तो ये शिक्षा देंगे भाई ठीक है जो घर में आओ तो उसकी इज़्ज़त करो।
और दूसरी घर जाकर के अपने माता पिता का कहना माने, अपने घर का काम करके, स्कूल का काम करके लाएँ यही।
कि बच्चों को मैम ने कुछ सिखाया है इनको कुछ मैनर्स है।
अच्छा। बस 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 बस, अब और नहीं सुनाएँगे। हाँ, इस आखिरी बात से तो आप साफ-साफ समझ गए होंगे कि बात किस विषय पर हो रही है। शिष्टाचार, हाँ, यानी अच्छा और सभ्य व्यवहार, यानी तमीज से पेश आना। अब सवाल ये उठता है कि शिष्टाचार में क्या-क्या व्यवहार शामिल हैं। अपने से बड़ों का आदर करना, उन्हें सम्मान देना, नमस्कार करना, घर आए अतिथि का सत्कार करना, बड़ों के बीच में नहीं बोलना, खाना खाते वक्त या कुछ पीते हुए आवाज नहीं करना, इत्यादि इत्यादि। ये सब बातें तो शिष्टाचार में आती ही हैं। कई और प्रकार का आचार व्यवहार भी शिष्टाचार की श्रेणी में आता है। जैसे नहीं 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 नहीं, आइए इस बारे में पहले कुछ बच्चों और कुछ बड़ों से बात की जाए। पहले बात करें नन्ही मुन्नी नीरजा से। नीरजा, जब आप सुबह-सुबह स्कूल में अपने अध्यापक से मिलती हैं तो क्या कहती हैं?
Good morning.
और जब दोपहर में लंच टाइम होता है तब क्या कहती हैं आप?
Good afternoon.
अच्छा, घर में जब आप सुबह-सुबह उठती हैं तो आप मम्मी डैडी को गुड मॉर्निंग कहती हैं?
हाँ।
हैं? कहना चाहिए?
हाँ जी।
क्यों कहना चाहिए?
इससे अच्छा ऐसा लगता है कि बच्चों को मैम ने कुछ सिखाया है इनको कुछ मैनर्स है।
अच्छा। फिर हमने बात की बलजीत सिंह जी से, जो कॉलेज में पढ़ते हैं। हमने उनसे पूछा कि जब वो 10-12 साल के थे तो शिष्टाचार का क्या मतलब समझते थे।
उस समय तो हमारे लिए शिष्टाचार इतना ही था कि लोगों से कोई भी अपने से बड़ा है उसको नमस्कार करना और ढंग से बात करना, चलते हुए कभी गाने वाने गाना, सीटी वीटी बजाना, तो ये सब तो आज तक कभी नहीं किया।
अभी कुछ दिन पहले ही हमारे पड़ोसी के पोता-पोती इंग्लैंड से लौटे। पड़ोसी बड़े खुश कि वर्षों बाद बच्चों से मुलाकात होगी। कितने प्यारे प्यारे बच्चे थे, कितना आदर करते थे दादा दादी का।
सुबह उठते ही पाँव छूना, हर बात में जी लगाकर बोलना। पर ये क्या, जैसे ही पोता पोती हवाई अड्डे से घर पहुँचे तो दादाजी से तपाक से हाथ मिलाते हुए बोले, हाय ग्रैंड डैड। दादा दादी हैरान, ये क्या हुआ? क्या बच्चे शिष्टाचार बिल्कुल भूल गए? इस पर एक वयोवृद्ध पत्रकार श्री बांके बिहारी भटनागर ने उन्हें समझाया।
कहा ये जाता है और समझा भी ये जा रहा है कि पहले के बच्चे कुछ अधिक शिष्ट होते थे, किंतु मेरा विचार कुछ भिन्न है।
हम्म। कैसे?
मैं समझता ये हूँ कि पहले के बच्चे कुछ अधिक नियंत्रित और कुछ अधिक बंधे हुए से होते थे।
हम्म।
उनके माता-पिता उन पर अधिक दबाव रखते थे अपना, और जो आज्ञा देते थे या जो कुछ कहते थे, समझाते थे, उसको बच्चे चुपचाप मान जाते थे।
जी। हम्म।
लेकिन आजकल के बच्चे कुछ अधिक निर्द्वंद हो गए हैं।
हम्म।
वो खेलने, कूदने, आनंद लेने में बच्चों के साथ और घर से बाहर रहने में उन्हें कुछ अधिक सुख मिलता है।
हम्म।
इसलिए वो कुछ निर्द्वंद से लगते हैं, लेकिन ये नहीं कह सकते कि उनमें शिष्टाचार की कमी है। और अब ये शिष्टाचार बच्चों में ही नहीं, बड़ों में भी नहीं है। पहले तो बड़े लोग जो होते थे वो भी अपने माता-पिता के पैर छूते थे, सब कुछ करते थे, लेकिन आजकल इस दिखावे में कोई विश्वास नहीं करता है। आजकल तो सामान्य रूप से जिस प्रकार जीवन जीते हैं उस प्रकार वो जीने की चेष्टा करते हैं और मन में भीतर आदर की भावना रखते हैं।
यानी पाँव छूना, नमस्ते करना तो शिष्टाचार में आता ही है। गुड मॉर्निंग, गुड इवनिंग कहना, किसी का सिर झुकाकर या हाथ मिलाकर अभिवादन करना भी शिष्टाचार हुआ नए जमाने का। बच्चों, मुझे अपना बचपन याद आ रहा है। मैं बहुत ही शैतान था और स्कूल में शैतानी करने की वजह से खूब पिटाई होती थी मेरी। नीरजा ने हमें बताया कि बच्चों को कक्षा में शैतानी नहीं करनी चाहिए, पर भला क्यों?
फिर उससे मैडम भी परेशान होती हैं और मैडम का जो मैडम जो काम कर रही होती है वो भी डिस्टर्ब हो जाती हैं।
हाँ। हाँ। अच्छा, और जब कोई आपका साथी ऐसा करता है तो आप उसको क्या बोलती हैं?
मना करती हूँ, मैं उसे समझाती हूँ।
अच्छा, एक बात बताइए, अगर आपकी क्लास में किसी ने, बच्चे ने कोई चीज़ किसी की चोरी कर ली, हम्म, तब आप क्या करती हैं?
मैं कहती हूँ सच सच बताओ किसने चोरी करी है, हम उसे इनाम देंगे तो सच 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 बता देगा।
अच्छा, चोरी करना बुरी बात है ना?
हाँ, क्योंकि फिर दूसरा बच्चा तंग होता है, उसकी कोई चीज़ नहीं लेनी चाहिए।
क्यों नहीं करनी चाहिए चोरी? हम्म। यानी शैतानी कर रहे या चोरी करने वाले बच्चे को गुस्सा या मारपीट ना करके समझाना भी शिष्टाचार में आता है। बागों में खिले फूल, उन पर मंडराती तितलियाँ, हरी भरी घास, वाह, क्या आनंद मिलता है ऐसा दृश्य देखकर। अच्छा, अब आप ये बताइए, आप बाग में खेलती हैं?
हाँ।
वहाँ पे बच्चे जो हैं वो गंदगी फैला देते हैं। गंदगी जो फैली होती है वो नहीं फैलानी चाहिए ना?
नहीं।
क्यों नहीं फैलानी चाहिए बेटा?
वो एक बीमारी का कारण होती है।
और?
और गंदी फैलाने से सारा सब कुछ गंदा लगता है।
हम्म, अब बाग के अंदर आप सुंदर सुंदर जहाँ फूल हैं और बहुत सारी अच्छी अच्छी घास है, वहाँ जब आप जाती हैं तो फूलों को देख के आपका क्या मन करता है?
फूलों को देखकर तो मन करता है कि तोड़ लूँ, लेकिन वैसे वो खिले ही अच्छे लगते हैं।
हम्म। तोड़ना नहीं चाहिए ना?
हम्म।
क्यों नहीं तोड़ना चाहिए?
फूलों को तोड़ना इसलिए नहीं चाहिए क्योंकि तोड़ने के बाद वो मुरझा जाते हैं।
अच्छा।
खिले खिले वो रोज खिलते हैं तो सुंदर लगते हैं।
हाँ, सुंदर लगते हैं। अच्छा, ये बताइए कि आपने कभी केले का छिलका सड़क पे फेंका?
नहीं, कभी नहीं।
कभी आपने देखा केले का छिलका सड़क पे पड़ा हुआ?
हाँ।
तो क्या किया आपने?
उसको उठाकर अपने बैग में डाल दिया और जब स्कूल में डस्टबिन था तो उसे डस्टबिन के अंदर डाल दिया।
हाँ। हाँ। तो इससे ये बात समझ में आई कि अपने आसपास के वातावरण को स्वच्छ रखना भी शिष्टाचार में आता है। गंदगी से बीमारी फैलेगी, लोग परेशान होंगे। केले के छिलके पर फिसलने से तो भैया हाथ पैर भी टूट सकते हैं।
खुली सड़क पर जरा टहल कर,
खुली सड़क पर जरा टहल कर,
लाला जी ने केला खाया।
लाला जी ने केला खाया।
केला खाकर मुँह बिचका कर,
केला खाकर मुँह पिचका कर,
छड़ी उठाकर तोंद बढ़ाकर,
छड़ी उठाकर तोंद बढ़ाकर,
उसका छिलका वहीं गिराया।
उसका छिलका वहीं गिराया।
लाला जी ने कदम उठाया,
लाला जी ने कदम उठाया,
कदम बढ़ाकर जैसे रखा,
कदम बढ़ाकर जैसे रखा,
पाँव तले एक छिलका आया।
पाँव तले एक छिलका आया।
भरी सड़क पर लाला फिसले,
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 उलट पुलट कर गिरे धड़ाम,
उलट पुलट कर गिरे धड़ाम,
उलट पुलट कर गिरे धड़ाम।
उलट पुलट कर गिरे धड़ाम।
छड़ी छिटक गई, तोंद पिचक गई,
छड़ी छिटक गई तोंद पिचक गई,
घर जाकर तन सेकूँगा,
घर जाकर तन सेकूँगा,
छिलका कभी न फेंकूँगा,
छिलका कभी न फेंकूँगा,
छिलका कभी न फेंकूँगा।
छिलका कभी न फेंकूँगा।
एक थे जनाब अखिलेश साहब। एक थे जनाब अखिलेश साहब, बहुत देर से चुप थे, अपने में ही घुप थे। पूछा उनसे सवाल, पूछा उनसे सवाल, कैसा रहे अगर लिख दिया जाए लाल किले या कुतुब मीनार पर पत्थर रगड़ रगड़ कर आपका नाम। घूरा उन्होंने हमें, अजी साहब घूरा उन्होंने हमें, चढ़ाकर त्योरियाँ दी हमें सीख। बोले,
ये बहुत गंदा लगता है क्योंकि वो जैसे हम कोई जैसे हम ले लेते हैं ताजमहल को वो विदेशों में भी बहुत सुंदर उसकी तस्वीरें जाती थी। पर अब अब जब उनके ऊपर विदेशों से जब लोग आके देखते हैं तो देखते हैं कि उनके पत्थर गायब हैं। पर और ये सब बहुत बुरा लगता है जब कोई और आके बाहर से आके देखे कि हमारे देश में कैसा गंदा लग रहा है।
अच्छा ये बताइए कि जब आप बातचीत करते हैं मम्मी पापा से या अपने दोस्तों से, तो आप कैसे बोलते हैं?
आपको ना चीख चीख के करना चाहिए ना फुसफुसा के करना है बिल्कुल ठीक ठीक ढंग से बात करनी चाहिए। फुसफुसा के बात इसलिए नहीं करनी चाहिए कि जैसे अगर दो दोस्त अपने साथ फुसफुसा के बात कर रहे हैं और एक तीसरा दोस्त वहाँ बैठा हुआ है वो शायद सोचे कि उसके बारे में बात करो तो ये गलत होता है। और ऐसे अगर अ, उसी टाइम अगर हंसने लग जाओ बहुत तेज़ तो और भी गंदा लगता है कि क्या वो सोचेगा कि शायद मेरे बारे में ही कुछ बात कर रहे हो।
अच्छा ये बताइए कि महिलाओं की सीट पर हम्म, जो लिखी होती है ना बसों में केवल महिलाओं के लिए, वहाँ आपने देखा होगा बहुत सारे पुरुष भी बैठे रहते हैं। हम्म, तो मान लीजिए अगर आप ऐसी महिलाओं की किसी सीट पर बैठे हैं और कोई महिला बेचारी खड़ी हुई है और आपके साथ भी एक और पुरुष बैठा है, तो आप उस पुरुष से क्या कहेंगे?
मैं अगर अगर वो पुरुष नहीं उठा तो फिर आ, हम भी उठ सकते हैं। ये ये नहीं कि वो ही उठे हम भी उठ सकते हैं। और अगर वो ज़्यादा लड़ाई वगैरह करे तो फिर हम बस बोल सकते हैं कि ठीक है मैं उठ जाता हूँ और महिला को बिठा इससे उसे भी शर्म आएगी और वो भी शायद उठ जाएगा।
ये तो आपने बहुत बढ़िया बात कही। अच्छा अब हम आपसे एक आखिरी बात और पूछेंगे, हैं? वो ये कि मान लीजिए आपसे कोई गलती हो जाती है, हुँ? तो और सच्ची में गलती हुई है, तो आपको अपने माता-पिता से क्या कहना चाहिए अपनी गलती के बारे में?
और अगर माता पिता को पहले से ही मालूम हो कि हमने गलती की है तो उन्हें झूठ नहीं बोलना चाहिए। बोल देना चाहिए कि हमने ये गलती की है और फिर उनसे माफ़ी मांगनी चाहिए और कहना चाहिए कि अगली बारी से हम नहीं करेंगे। पर अगर वो ये सोचती हूँ कि ये झूठ बोल रहा है अगली बारी से हम नहीं करेंगे तो उसे दिखाना होगा कि हम नहीं करेंगे अगली बारी से।
अच्छा, एक बात और, धन्यवाद कब कब और कहाँ कहाँ देना चाहिए?
धन्यवाद तब देना चाहिए जब आ, किसी ने आपके लिए कुछ किया हो या आ, आप किसी और से बात कर रहे हो, उसने वो चीज़ बता दी हो जो आप जानना चाहते हो, उस टाइम ये धन्यवाद शब्द कहना चाहिए।
क्यों, आई बात समझ में? इसे भी कहते हैं शिष्टाचार। शिष्टाचार का एक अन्य रूप है राष्ट्रगान का आदर। भाई ये तो हम सभी जानते हैं ना कि राष्ट्रगान शुरू होते ही हमें क्या करना चाहिए?
मेरे ख्याल से सावधान पोजीशन में एकदम खड़ा हो जाना चाहिए, सावधान होकर। क्योंकि हम भी कभी स्कूल में जाते थे तो प्रेयर वगैरह हो रही है, कभी हम लेट हो जाते थे तो जैसे राष्ट्रीय गान शुरू हो जाता है तो हम वहीं रुक जाते थे।
हम्म। हम्म।
हमें हाँ जी, बीच रास्ते में रुक जाते थे।
मतलब बीच रास्ते में रुक जाता है। आपका मतलब यह है कि राष्ट्रगान को उसका पूरा सम्मान दिया जाना चाहिए, हैं?
पूरा सम्मान देना चाहिए जी।
एक बच्चा था, पढ़ाई लिखाई में मन लगता ही नहीं था। एक बार इम्तिहान में सवालों के जवाबों की जगह भाई फिल्मी गाने लिखाया। अध्यापक ने बुलाकर पूछा कि ऐसा क्यों किया, तो मुँह लटका कर बोला, क्या करूँ, पढ़ते वक्त पड़ोसी के रेडियो से ऊँची आवाज में जो फिल्मी गाने बजते हैं ना, वो तो याद रहते हैं, लेकिन पढ़ाई भूल जाता हूँ। इम्तिहान में ही नहीं, बीमारी में भी रेडियो वगैरह की तेज आवाज बहुत परेशान करती है। क्यों फूलवती बहन?
ये ना पड़ोस में बीमार है तो भाई इसको धीरे बंद कर ले, धीरे कर ले, बंद नहीं करे तो वैसे धीरे खोल ले, ना इसको भाई बंद ही कर दे।
हम्म। अच्छा। हम्म।
हम तो ये करते हैं कि भाई दूसरा इंसान तंग नहीं पा जाए।
अच्छा, और मान लीजिए अगर ऐसी बात आपके घर में हो कि आपके घर में कोई बीमार हो या आपके बच्चे का इम्तिहान हो, पड़ोस में रेडियो ऊँचा बज रहा हो या जागरण हो रहा हो, तब?
हाँ। हाँ। तो वो तो उनने सोचनी चाहिए, हमारे कहे से कोई नहीं करे तो फिर क्या करें, वो तो उनने सोचनी चाहिए।
नहीं तो आप
अब भैया अगले इंसान का बीमार है तो भैया तो उनने खुद सोचनी चाहिए।
हम्म। तो सबसे बड़ा शिष्टाचार तो ये हुआ आपके शब्दों में कि इंसान को दूसरे इंसान की जो सुख दुख में साथ देना चाहिए, दूसरे का दुख समझना चाहिए, दूसरे को तंग नहीं करना चाहिए और अपनी तरफ से पूरी ये कोशिश करनी चाहिए कि दूसरों के साथ व्यवहार अच्छा रहे।
हाँ। करना चाहिए, हाँ। अच्छा करना चाहिए।
श्री ओम प्रकाश अग्रवाल का लगभग सारा जीवन छात्रों के बीच बीता है। वो सेवानिवृत्त अध्यापक हैं। अध्यापक तो छात्रों को शिष्टाचार की शिक्षा देते ही हैं, साथ ही छात्रों के भी कई कर्तव्य हो जाते हैं। जैसे
आ, एक दूसरे का आदर, अध्यापकों का आदर और फिर बैठने का, खड़े होने का एक तरीका। बच्चों में तो सबसे बड़ी बात वक्त की पाबंदी, सत्य बोलना और आपस में झगड़ा नहीं करना है। एग्ज़ामिनेशन में अपने ठीक तरह से परीक्षा दें, उसमें नकल वगैरह ना करें, ये भी विद्यार्थियों के लिए सभ्य व्यवहार में आता है।
हम्म।
और दूसरी, घर जाकर के अपने माता पिता का कहना माने, अपने घर का काम करके, स्कूल का काम करके लाएँ। ये शिष्टाचार से तो जीवन में पूरा ही लाभ है। विद्यार्थी अगर होगा तो उसको अध्यापक मन लगा के पढ़ाएँगे और वो बात पूरी तरह से उनकी समझ में बैठेगी और घर में भी प्रेम रहेगा और सफल रहेंगे। और व्यवसाय में तो सबसे बड़ी शिष्टाचार की ज़रूरत होती ही है।
और अब अंत में शिष्टाचार का एक प्रमुख नियम अपनाते हुए मैं आप सबका बहुत-बहुत धन्यवाद करता हूँ। नमस्कार।
शिष्टाचार अभी आप सुन रहे थे कार्यक्रम। आलेख एवं वाचन मनोज भटनागर, विषय संयोजन ममता गुप्ता, ध्वन्यांकन सतीश लाडे और हेमराज, प्रस्तुति सहयोग वंदना निगम और अतुल माथुर, निर्माण एवं प्रस्तुति रमेश रानी शर्मा और परियोजना निर्देशन डॉक्टर एल जी सुमित्रा।